दिन भर तरुताजा बने रहने के लिए बेहद जरूरी होता है कि रात की नींद अच्छी से पुरी हो यानि बीच बीच में नींद ना टूटें, सपने भी ना आएं क्योंकि रात की नींद अच्छी होगी तो अगला दिन एनरजेटिक होगा इस समय पर काम आसानी से होंगे और फोकस भी अच्छा रहता है अब सवाल ये उड़ता है कि आखिरकार रात को ऐसा क्या करें कि नींद जल्दी आ जाए और गहरी भी आ जाए तो ये काम गारलिक कर सकता है जी हाँ तो चलिए आपको बताते हैं कि सोने से पहले किस तरह से आप लेसन का उप्योग कर सकते हैं आप रात को सोने से पहले तक्या के नीचे लेसन की एक कली रख लें ये कली बड़े अकार की होनी चाहिए इसे बीना छीले ही तक्या के नीचे रखना है आपको बता दें कि पूरा नहीं रखना है, सिर्फ इसकी एक कली रखनी है इसे छिलके सहीद रखने पर आपको इसकी तीखी गंद भी नहीं आएगी और तक्या भी खराब नहीं होगा अपके तक्या से होते हुए लेसून की बहुत ही भीनी खुश्बू आप तक पहुचेगी जिसे आप शायदी महसूस कर पाएं बता दें कि ये अरोमा आपके मश्टिक्स को तनाव फ्री करने का काम करता है इससे आपके नींद बीच-बीच में तूटेगी भी नहीं और जल्दी भी आ जाएगी आपके मन में ये सवाल जरूर उट रहा होगा कि आखिरकार गार्लिक में ऐसा क्या है जो नींद लाने में इतना प्रभावी हो सकता है तो इस दिशा में एक शोध जुआरी है अभी तक जानकारी के अधार पर सरफ इतना कह सकते हैं कि ये लेसुन में पाये जाने वारे सलफर और लेसुन की गंध दोनों का मिला जुला प्रभाव है तो अच्छी नींद के लिए ही आज ही इस विधी को आप अपना कर देखें फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चानल से चुड़े रहें